5 Longest Rivers of India Hi guys, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया के 5 सबसे बड़े रिवर्स के बारे में वीडियो की ओर जाने से पहले चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आप नियू वीडियो मिस ना करें तो चलिए वीडियो की ओर चलते हैं नमबर 5 पे हैं नर्मदा रिवर नर्मदा रिवर भारत में सबसे पवित्र नदियों में से एक है और यह देश की पांच भी सबसे बड़ी नदी है नर्मदा रिवर की लेंध लगभग 1312 किलोमेटर्स है यह मध्यप्रदेश के अमरकंटक पहाडों से उत्पन्न होती है और महाराष्ट्र, गुजरात और मध्यप्रदेश के राज्यों से बहती हुई अरव सागर में मिलती है नर्मदा नदी को कई हिंदू लोग एक देवी के रूप में मानते हैं और इसमें शुद्ध करने की शक्ती भी होती है, ऐसा भी माना जाता है नर्मदा रिवर एक विविधता से भरी जंगली जीवजन्तु जैसे मुगर मगरमच और भारतियस की मरपक्षी का घर भी है यहां नदी इरिगेशन और हाइडरो पावर को जेनरेट करने के लिए एक इंपोर्टेंट सोर्स है और यहां बहुत से हिंदू तीर्थ स्थलों में से एक भी है अपनी कल्चरल और एकोलोजीकल सिग्निफिकन्स के बावजूद नर्मदा नदी को पल्यूशन और वाटर ओवर यूज जैसी कई एंवाइरनमेंटल डेंजर का सामना करना पड़ रहा है रिवर के वाटर को और उसकी रिसोर्सेस को सही से यूज में लिया जाएं और उसकी रिच बायो डिवर्सिटी को भी प्रोटेक्ट करने के लिए काफी एफट्स किये जा रहे हैं नंबर चार पे है यमुना रिवर यमुना रिवर नॉर्धन इंडिया में सबसे इंपॉर्टेंट रिवर्स में से एक है और यह देश की चौथी सबसे लंबी नदी है यमुना रिवर की लेंध की बात करे तो यह लगभग 1376 किलोमेटर्स लंबी है यह हिमालय के यमुनोतरी ग्लेशियर से उत्पन होती है और उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश, हर्याना, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के राज्यों से होकर गुजरती है फिर लास्ट मी इलाहबाद में गंगा से मिल जाती है यह नदी कई हिंदूओं द्वारा पूजनिया है और गंगा की बहन मानी जाती है यमुना इरिगेशन और पीने के पानी के लिए एक इंपोर्टेंट सोर्स है और कुछ विलुक्त प्रजातियों सहित डिफरेंट डिफरेंट टाइप की अक्वाटिक लाइफ के घर भी है हालांकि human activities के चलते जैसे untreated sea wage और industrial waste के कारण नदी भी काफी ज्यादा polluted हो गई है और जिससे river की ecological health नीचे जाती जा रही है नदी को साफ करने और इसके resources को सही से use करने के लिए efforts किये जा रही है नंबर तीन पे है कृष्णा रिवर कृष्णा रिवर भारक की प्रमुख नदियों में से एक है जिसकी length लगभग 1400 किलोमिटर है यह महाराश्ट्र के western धाट से उत्पन होती है और आधर प्रदेश तधा करनाटक के माध्यम से बंगाल की खाडी में बिसर्जित होती है नदी agriculture के लिए important water irrigation का source है और शेत्र में rice, sugar cane और बाकी फसलों की खेती को सपोर्ट करती है कृष्णा बेसिन में कुछ important wildlife sancturies और national parks भी है जिसमें नागारजुन सागर्श्री शैलम ताइगर रिजर्व और कृष्णा wildlife sanctuary शामिल है नदी के तटों पर कुछ महत्वपून और लोक्त्रिय मंदिर और तीर्थस्थल भी है जिसमें कुछ एतिहासिक मंदिर शामिल है नमबर दो पे है गोदावरी रिवर गोदावरी नदी भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है जिसकी लंबाई लगभग 1465 किलोमिटर है जह महराश्ट्र के western घाट से उदपन्न होती है और तेलंगाना, आंधर प्रदेश और ओडिशा के माध्यम से बंगाल की खाडी में बिसर्जित होती है रिवर खेती के लिए महत्वपून water resource है और खेतर में cotton, शुगर केन और अन्य फसलों की खेती को समर्थन प्रदान करती है गोदावरी बेसिन में कुछ important wildlife sancturies और national parks भी है जिसमें पापी कोंडा wildlife sanctuary और किंडरासानी wildlife sanctuary शामिल है नदी के तटों पर कुछ महत्वपून और लुप्रियमंदिर और तीर्थस्थल भी है जिसमें कुछ एतिहासिक मंदिर शामिल है गोदावरी कुशकरालू एक major हिंदू festival है जो हर 12 साल में नदी के तटों पर मनाया जाता है गंगा रिवर भारक में सबसे पवित्र रिवर्स में से है और इसे अकसर गंगा के नाम से जाना जाता है यह लगभग 2525 किलोमीटर की लंबाई की सबसे लंबी नदी है यह नदी हिमालय से उत्पन होती है और उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और वेस्ट बंगाल के राजियों से होकर बंगाल की खाडी में बहती है गंगा अग्रिकल्चर के इरिगेशन के लिए एक इम्पोर्टेंट सोर्स है और शेतर में राइस, वीट और शुगरके इन जैसी फसलों की खेती में उप्योगी है गंगा बेसिन में कुछ इम्पोर्टेंट वाय्ड लाइफ और नाशनल पार्क्स है, जिनमें दूधवा नाशनल पार्क और बालमी की नाशनल पार्क शामिल है नदी के किनारे कई महत्वपूर्ण तीर्थस्थल हैं जिन में वारांसी, हरिद्वार और इलाहाबाद शामिल है हिंदू धर्म में इस नदी का बहुत महत्व है और उनका मानना है कि नदी में स्नान करने से उनके पाप धुल जाते हैं और मोक्ष प्राप्थ होता है आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करे नीचे कॉमेंट करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे हैंस फॉर वाचिंग